कमाल के ब्यूटी टिप्स एक बार आजमा कर तो देखें। पहला, नारियल तेल में एक विटामिन ई कैप्सूल मिक्स करें। इससे बालों में मालिश करें और आधे घंटे बाद शैम्पू करें। इससे बाल सिल्की और चमकदार बनते हैं। दूसरा, प्याज को पीसकर उसका दो चम्मच रस निकाल लें। इस रस से बालों की हल्के हाथों से मालिश करें। तीसरा, आंवले का मुरब्बा खाएँ। चाहे तो कच्चा आंवला भी रोज़ खा सकते हैं। आंवले के तेल की बालों में मालिश करें। चौथा, एलोवेरा का सेवन करने से भी बालों को पोषण मिलता है और इससे बाल घने और मुलायम होते हैं। पांचवा, बालों में अरंडी के तेल से मालिश करें। यह टूटते बालों की रफ्तार को रोक देता है। छठा, डैंड्रफ की समस्या से निजात पाने के लिए आप नारियल के तेल का उपयोग कर सकते हैं। इसमें नींबू का रस मिलाकर बालों पर लगाएं तो जल्द ही डैंड्रफ समाप्त हो जाता है, क्योंकि नारियल तेल में मौजूद एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल तत्व नींबू के रस के साथ मिलकर डैंड्रफ को दूर करते हैं। सातवां, पंसारी की दुकान पर मिलने वाले पटसन के बीजों को रात भर भिगो कर रखें। सुबह उन्हें उबाल लें और उस उबले हुए पानी से बने जेल को सिर पर लगाएं। आठवां, मुलायम और काले बालों के लिए शिकाकाई भिगोकर रखें और उसे बालों पर लगाएं। बाल काले और घने होंगे। नौवां, अरंडी के तेल में विटामिन ई का कैप्सूल तोड़कर मिलाएं और उसे सिर में लगा लें। ये बालों के लिए ज़रूरी पोषक की तरह काम करता है। दसवां, आधा कप पके हुए पपीते को मसल लें और उसमें एक चम्मच शहद मिलाकर चेहरे पर लगाएं। दस मिनट बाद चेहरे को ठंडे पानी से धो लें। पपीते में मौजूद एंजाइम चेहरे के सांवलेपन को दूर करते हैं। शहद त्वचा में नमी प्रदान करता है और त्वचा को मुलायम बनाता है। ग्यारहवां, नीम की पत्तियों को धोकर पेस्ट बना लें। दो चम्मच नीम की पत्तियों के पेस्ट में एक चम्मच दही मिक्स करें। इसे चेहरे पर लगाएं और पंद्रह मिनट बाद चेहरा धो लें। नीम में एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है। यह त्वचा के बैक्टीरिया को ख़त्म करता है, जिससे मुहासों की परेशानी दूर होती है। इस फेस पैक से त्वचा का रंग निखरता है और सन टैन और ब्लैक हेड से निजात मिलती है। बारहवां, खरबूजा विटामिन ए और सी का अच्छा स्रोत है। इसमें भरपूर फाइबर होता है, जिसके कारण यह पाचन क्रिया दुरुस्त करता है। खरबूजा खाने से स्किन पर निखार आने के साथ ही डिहाइड्रेशन से भी बचाव होता है।
तेरहवां, भृंगराज को बालों के लिए परम औषधि माना जाता है। इसे नियमित रूप से बालों में लगाने से बालों का झड़ना, टूटना, डैंड्रफ आदि जैसी समस्याएं दूर हो जाती हैं। चौदहवां, आंवला में मौजूद विटामिन सी रूखी और बेजान त्वचा में जान लाने का काम करता है। यदि रोजाना आंवले के जूस का सेवन करें तो आपकी त्वचा का रूखापन और झुर्रियाँ और दाग धब्बे जैसी समस्या आसानी से दूर हो सकती है। पंद्रहवां, नहाते समय पानी में आधा नींबू निचोड़कर नहाएं। रोजाना ऐसा करने से आपकी त्वचा चिकनी और खूबसूरत दिखने लगेगी और उसके साथ ही पसीने की बदबू से भी छुटकारा मिलेगा। सोलहवां, अगर आप रोजाना सुबह ताज़ी मलाई में नींबू के रस की कुछ बूंदें मिलाकर चेहरे पर लगाते हैं तो इससे चेहरे की झाइयाँ दूर होने लगती हैं और चेहरे में निखार आता है। इसका असर तीन से चार दिन में दिखने लगता है। सत्तारवां, दूध की मलाई में चुटकी भर हल्दी मिला लें। इसे अपने होठों पर लगाएं और दो से तीन मिनट मसाज करें। इसके बाद गीले कपड़े से इसे साफ कर लें। इससे होठों का कालापन दूर होता है और होठ गुलाबी हो जाते हैं। अठारहवां, दो चम्मच मेथी दाने को पीसकर आधा कटोरी दही में मिला लें। इसे बालों की जड़ में लगाएं और 30 मिनट बाद शैम्पू कर लें। इससे डैंड्रफ दूर होने के साथ ही बालों का झड़ना भी कम होता है। उन्नीसवां, मशरूम का सेवन करने से बालों में मजबूती आती है और बाल झड़ने की समस्या कम हो जाती है। बीसवां, रीठा और आंवला भी बालों को पोषण देते हैं। इनका पेस्ट बनाकर बालों पर लगाएं, इससे बालों को पोषण मिलेगा। इक्कीसवां, तिल का तेल बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। इसके तेल की मालिश बालों की जड़ों में करें, बाल घने हो जाएंगे। बाईसवां, सरसों के तेल को गर्म करके उसमें नारियल का तेल, तिल का तेल और अरंडी का तेल मिलाएं और इस सुपर तेल से सिर की मालिश करें। बालों के लिए हर तरह से फ़ायदेमंद है ये सुपर तेल। तेईसवां, नारियल के तेल में एलोवेरा जेल मिलाकर बालों की जड़ों में मिलाएं। इससे बाल भी लंबे होंगे और उनकी उम्र भी बढ़ेगी। चौबीसवां, मेथी के दानों को रात भर के लिए भिगो दें और सुबह इसका पेस्ट बनाकर बालों में लगाएं, फिर सिर धो लें। पच्चीसवां, नारियल का दूध भी बालों में पोषण देता है। आप हफ्ते में एक बार नारियल के दूध से बालों की मालिश करें। छब्बीसवां, आलू में विटामिन ए, बी और सी का भंडार होता है। इसके रस को बालों में आधा घंटा के लिए लगाएं और फिर धो लें।
सत्ताईसवां, जैतून के तेल से तीन दिन में एक बार रात को बालों की मालिश करें। इससे बालों को हर तरह का पोषण मिलता है और बाल लंबे और मुलायम होते हैं। अट्ठाईसवां, नारियल और शीशम के तेल में गुड़हल के फूल का पेस्ट मिलाएं और पंद्रह मिनट के लिए लगाकर सिर धो लें। उनतीसवां, मेहंदी भी बालों को पर्याप्त पोषण देती है। सप्ताह में एक दिन सिर में मेहंदी लगाएं, ये बालों को कलर भी देगी और मुलायम भी करेगी। तीसवां, मेहंदी में अंडा और चाय की पत्ती का पानी मिलाकर रात भर काली कढ़ाई में रखें और सिर पर लगाएं। इकतीसवां, पकी हुई नाशपाती को मैश करके उसमें जैतून का तेल और केला मिलाएं और सिर पर लेप करें। इससे सिर की त्वचा को भी पोषण मिलेगा। दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी और कौन सी जानकारी सबसे अच्छी लगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों, यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और यदि आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसे ही ज़बरदस्त टिप्स के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखना। आपका दिन शुभ व मंगलमय हो।